आज हम homemade white gel colour बनाएंगे, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और बिना किसी झंझट के आप इसे बनाकर रख सकते हैं और बनाकर आप इसे दो महीने तक फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए इसे कैसे बनाना है, इसे बनाना शुरू करते हैं। Homemade white gel colour बनाने के लिए हमने यहाँ एक पैन लिया है, जिसमें हम वन टीस्पून कॉर्नफ्लोर लेंगे। हमने यहाँ पेन का इस्तेमाल इसलिए करा है क्योंकि हम पेन में जेल कलर बनाएंगे। आप और कोई भी बर्तन ले सकते हैं। और हाफ कप पानी ऐड कर देंगे इसमें और वन टीस्पून हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे, क्योंकि हम homemade white gel colour बना रहे हैं और ये बिल्कुल फीका सा ना रहे तो सिर्फ हम इसमें वन टीस्पून चीनी ऐड करके अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अभी हमने इसे गैस पर नहीं रखा है, पहले अच्छी तरह से हम इसे मिक्स कर लेंगे, फिर हम इसे गैस पर रखेंगे। अब ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है तो अब हम इसे गैस पर रख देंगे और गैस पर रखते हुए बराबर स्टर करते रहेंगे। आप देख सकते हैं इसका कलर बिल्कुल चेंज होने लगा है। हमने इसे स्लो फ्लेम पर रखा था तो अब हम मीडियम हाई फ्लेम रखते हुए बराबर स्टर करेंगे और दो मिनट तक इसे पका लेंगे। तो इसे पकाते हुए दो मिनट हो गए हैं तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। अभी आपको इसका कलर लाइट सा दिख रहा होगा, लेकिन हम इसमें अभी वन टीस्पून भर के कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे और कॉर्नफ्लोर मिला के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें किसी तरह के कोई भी लम्स वगैरह ना रहें। आपको ये डाउट हो रहा होगा कि कच्चा कॉर्नफ्लोर मिलाना हमारी सेहत के लिए किसी तरह का कोई नुकसानदेह तो नहीं रहेगा। मैं आपका ये डाउट क्लियर करती चलूँ, अक्सर बेकिंग वगैरह में इसकी डस्टिंग की जाती है तो इससे हमें किसी तरह का कोई नुकसान नहीं है। आप कच्चे कॉर्नफ्लोर का यूज़ कर सकते हैं और इससे हम बहुत ही अच्छा homemade white gel colour बना सकते हैं। बहुत अच्छी तरह से हमने इसे मिक्स कर लिया है और ये बिल्कुल लम्स फ्री हो गया है। तो इस तरह से हमारा homemade white gel colour बनकर तैयार है और इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आया है। तो हम इसे एक बॉटल में स्टोर कर कर रखेंगे। आप जब भी इस कलर का यूज़ करेंगे तो इस बात का आप ध्यान रखें कि इस कलर को आप थोड़ा सा ज़्यादा ही क्वांटिटी में यूज़ करें, क्योंकि हमारा homemade white gel colour है ये। थोड़ा आप ज़्यादा कलर रखेंगे तो बहुत ही अच्छा बिल्कुल मार्केट जैसा ही कलर आएगा। तो आपने देखा कितना आसान है इस White Gel Colour को बनाना। हमने इसे पाँच मिनट में तैयार करा है, तो आप भी इसे बहुत ही ईजीली बिना झंझट के बना सकते हैं। तो अगर आपको मेरी homemade white gel colour की रेसिपी पसंद आई हो तो please like ज़रूर करें, साथ ही रेड कलर का बटन दबा के subscribe भी करें, फैमिली और फ्रेंड्स में भी ज़रूर शेयर करें और comment में ज़रूर बताएं आपको मेरी homemade white gel colour की रेसिपी कैसी लगी।